ब्रेक के बाद आपका स्वागत है भवरी के जीवन पर बननी फिल्म देवी दे रियल स्टोरी ओफ राजिस्थान को दिपावली के मौके पर रिलीस करने की तयारी है लेकिन फिल्म के अभी नेता को इस अबात की आशंका है कि कुछ लोग इसका विरोत कर सकते हैं कि फिर तो महारे साथ बैठ कर आपने अपने अउकात महारे बराबर कर ली मानूद माद बुलाई यह उसे वो तो कपका जा चुका होगा अपना इनाम लेकर जो शराब छुपा कर लाये थे चक्खेंगे नहीं मन्तित यह उस फिल्म की क्लिप है जो तिवाली के मौके पर रिलीज होने जा रही है इस फिल्म में भाउरी और महिपाल मदेरणा के रियल जिंदगी को फिल्म आया गया है यह किसी को बताने की जरूरल नहीं है कि फिल्म भाउरी और महिपाल मदेरणा के बीच क्या संबंद थे क्योंकि फिल्म भाउरी के कायब होने के बाद ना सिर्फ राजस्थान के राजनिती बल्कि पूरे देश के राजनिती में भूचाल लागया ना यहां राजनिती भी है ना बड़ी चीज हो है काई काई के खेला खेला है फिल्म के डायलोग सुनने के बाद ये कहने की जरूरत नहीं है कि राजनिती में सब कुछ जायज होता है और जैसा कि भौरी के रियल जिन्दगी में महिपाल मदेरणा और उसके साथियों ने किया था फीक उसी तरह देवी का रियल स्टोरी आप राजस्तान दिल में दिखाया गया है इस फिल्म में भौरी का किरदार मुंबई के अधनेतरी रश्मी ने निभाया है वहीं खलनाएक कि भौंका में धौलपूर के करणदीर चोधरी हैं जिन्होंने महिपाल मदेरणा का किरदार बता और मंत्री बाबूराम के नाम से निभाया है राजस्तान में जिस दिखज के नाम से पूरा जाठ समाज जमा हो जाता था उस शक्स के खिलाफ फिल्म बनाना कितना मुश्किल काम रहा होगा इसका निभाया लगाना बेहत मुश्किल है ज़राम लोग जियापुर में शूट कर रहे थे तो कुछ लोग थे जो मैं कुछी पार्टी विसेस का नाम नहीं ले सकता लेकिन उन्होंने कहा था कि आप ये फिल्म बन कर दीजिए और ये मैं निपाल जी पारा फिल्म नहीं बना सकते वरना हम ये कर देंगे वो कर देंगे और दो गंटे हैं हमारी फिल्म की शूटिंग रूकि रही और यही वज़ा है कि जिस वक्त फिल्म का निर्माण शुरू होने जा रहा था उस वक्त कई जाट नेताओं के फोन इनके पास आये थे और एक जाट के खिलाव फिल्म में काम नहीं करने की नसीहत भी दी थी हमारे जो कुछ जाट लोग भी थे उन्होंने काता है कि करमीर जी आप जो जाने इस फिल्म में काम मित कीजिए मैं इपाल जी का रोल मत कीजिए क्योंकि यह हमारा समाज का मामला है तो मैंने उन्हें बड़े प्यास यह समझाया कि अगर मैं नहीं करूंगा तो कोई गोर करेगा चुकि मैं फिल्म अभिनेता हूं मेरा काम ही है तो अच्छे इतना बड़िया मोका मिला अच्छा भोल है तो मैं इसको खोना नहीं चाहता इसलिए मैंने किया है विरूद की वावजिती में नहीं सकती है यह बात सबको मालूम है कि राजस्थान की सियासत में महिपाल मदेणा की चूती बोलती थी और जाटो में गहरी प्रैट भी थी शायद यही वज़ा है कि फिल्म के अभिनेता को इस बात का डर है कि रिलीज की वक्त ना सिर्फ परदर्शन हो सकते हैं बलकि उनके शरीर को अभी नुक्सान पहुंच सकता है महिपाल जी और उसका परिवार और सब लोग अभी जिन्दा है तो वो लोग विशेश रूप से इसका विरोध करेंगे और मुझे बहुत सी समझाओंगा सामना करना पड़ेगा फिल्म रिलेज के बाद इस फिल्म का सब को बेशाबर से इंतजार है क्योंकि सभी लोग फौरी के जीवन के पहली को परदे पर देखना चाहते हैं आप देखना ये है कि देपावली पर ये फिल्म रिलीज होती है या नहीं क्योंकि इस बात की आशंका है कि जाट इसका विरोध कर सकते हैं और इस बात की आशंका फिल्म के अभिनेता भी जता चुके हैं निरज नरवार सहरानिश विरो धौलपूर क्योंकि अब आप वो देखिए चुब देखिए और इस बाता हमारे निरज नरवार फो लाइन पर जोड़ चुके हैं निरज ये तो अनलाजा लगा पाना मुश्किल होगा कि ये फिल्म दर्शकों को कितना इंप्रेस कर पाएगी या कितना प्रभाव छोड़ पाएगी दर्शकों पर लेकिन इस फिल्म की जो क्रू है वाकरी में उनके लिए काफी कुछ यहां पर हो सकता है जब फिल्म रिलीज होगी काफी विवादास्मत फिल्म है और जो लोग इस फिल्म से जुड़े हुए हैं वो अभी भी जिन्दा है अगर बात करें फिल्म जी तो इस फिल्म में जो मुट के खलनाएक की घुंगा है जो राज़ेस्थान के काफीना मंतिर से रहे है मैपल मदेरना उनकी घुंगा है निवाई है करणवी चोधरी ने वो भी जाट समाज के सिर्मोर माने जाते हैं फिल्म के खलना एक है वो भी जात है मुझे लेकर रहने वाले है राज़ेस्थान से भी बलोंग करते हैं आगर माना जाएस तो जात बाखुल लेका है राज़ेस्थान पर यहाँ पर यह फिल्म रिलिज्ट उने से पहले जब फिल्म की तैयारी चल लए थी उससे मेंगी इनको काफ़ी लोगों की ब्रोट का सामना करना पड़ा था ता वहीं के अलावा जियातों के अलावा कॉंघर ती ने था किन ऐसा चैयार हो ए है फिल्म मंदर प्रश्चेयर है एक डेटिंग की जा रही है बीपाप बली ते किस फिल्म के रिगजाने के उमीद ह लेकिन साथ में कयात लगाई जा रहे हैं कि फिल्म जब रिलीज होगी तो हो सकता है राजिस्थान में इस फिल्म को लिगाई आप बने लिए हमारे साथ सुरेंदर राथो जुड़े हुए हैं फिल्म के डिरेक्टर से हैं सुरेंदर जी आपका बहुत स्वागत है है मारे साथ से पेश्क्रश में हैं थांक्यू बैरे मच्छ सुरेंदर जी किस तरह की परिशानियों से दोचार होना पड़ा आपको फिल्म बनाते वागत हम चाते थे कि इस फिल्म को राजसान के लोकेशन से शूट करें क्योंकि जो फिल्म की नेच्रल्टी है वो हम बनाए रखे तो हमें राजसान जनो शूट करने के लिए और हम राजसान जब गए तो हमने वहां पर इविन ये तख नहीं मताए कि हम क्या शूट यहां पर कर रहे हैं क्योंकि बहुत सारे इसे इलाके थे जहां पर जो मदेनाजसाब की कम्यूटी के ज़्यादा लोग विलोंग करते हैं तो हमें जूट बोलना परता था कि ये एक बाल विवाप फिल्म बन रही है या फिर बाल में ये ब्रैज परता पर गुज बन रही है तो इस तरीके से हमने जूट बोलके इस फिल्म को शूट किया राजसान पर बलकुल जब आप फिल्म रिलीस के लिए तयार है सुरेंद्ज जी तो किस तरह से आपको लगता है कि इस फिल्म का विरूत किया जाएगा या डर जो है वो आपके क्रिव में में जो बरकरार है जो अभीनेता है जो फिल्में अभीने कर चुके हैं वो भी इस बात से इंका नहीं करहे कि विवाद काफी होगा जी मैं बिल्कुल डगनी रहा हूँ और बिल्कुल नहीं रहा हूँ कि विवाद मेरी जो हमारी जो स्टॉरी है वो एक जानी है किसी लड़की की यह मलब वो फर्स से कैसे अर्फ के पूर पूंचती है और किस तरीके से वो कृतनाईयों का सामना करके जो उसकी डेश्टिनी है वह सक पूंचती है वो एक रुड़की स्टॉरी है वो अपने आप में एक रिजामा है और मुझे ज़िए लगता कि वो ज्यादा करन्रोसी में होगी हमने एक इगनारी को परजन किया है कि कि सरीगे से इगनारी का भी रूप होदा है और कि सरीगे से वो अपना गीवन चला ज़रने के लिए जो बहुत ही घराब है लेकिन जब आप फिल्म बना रहे थे तो किस तरीके से आपने इस फिल्म की स्क्रिप्टिन की आईडिया कहां से आया आपको इस फिल्म का और साथ ही अगर हम बात करें इसके क्लाइमेक्स की तो कैसे आपने इसको क्लाइमेक्स तरके उचाया मैं आपको बत रहा हूं कि बाला जी चोड़ने के बाद में मैं कुछ अची सोरी पर काम कर रहा था अजんだनक जब यगे केस पाईली से आया भावरी का सामने मैं आपको पर स्थाम ने सिक कर रहा है कि यह कि क्या क्या पर हो रहा है Major तुए छो मैं ना कसु कर द तर चेक्ष गो कि अग्या जाता है क्या जा जालंग है और मुझे रज़तान मैं रुजा रगी है ये वही हमे लिए जिसके के साफ़ काम करना चिज़ीग הזה ons बना दो ना कोूआ hadthe Paz मैं वह। mustn बंदा हूँ जो राज़स्तान के कलर को दिखा सकता हूँ सब्गला कुझे दिखा सकता हूँ और वहां के लोगों को दिखा सकता हूँ बहुत अच्छी तरीकी से राज़स्तान को परिजेंट कर बाउंगा मैं पुरे हृंधूस्तान के सामने इविन पुरे युनिवर्सली के सामने